Subscribe to Success Ease and press the bell icon to get all the latest videos.
तो कंस्ट्रक्शन और प्रिंसिपल की बात करें तो ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन देखा जाए तो बहुत सिंपल है, इतना डिफिकल्ट नहीं है जितना अगर बाहर से आप देखोगे तो बहुत सिंपल लगता है, पर उतना भी सिंपल नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। तो देखो ट्रांसफार्मर का जो बेसिक कंस्ट्रक्शन है वो आप देख सकते हैं and this is the basic construction of transformer कि एक uh, बहुत कॉम्प्लेक्स सा स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ऊपर में बुशिंग्स हैं, uh, बाहर से बहुत वेंटिलेशन दिख रहे हैं। तो आप देखेंगे एक सिंपल स्ट्रक्चर बनाया हुआ है ब्लॉक डायग्राम जैसा एंड uh, यहाँ पे आपको दिख रहा है इंटरनल स्ट्रक्चर जो है वो दिखाने की मैंने कोशिश की है। तो इंटरनल स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, अंदर में कोर है, ऊपर में आप टर्मिनल बुशिंग्स दिख रही होंगी। आप जो इंटरनल स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ जो राइट साइड में है उसको आप देखेंगे तो अंदर में बुकर्स रिले है, ऊपर में बुकर्स रिले है, कंजर्वेटर टैंक है, ट्रांसफार्मर टैंक है, देर आफ्टर ब्रीदर है, व्हील्स हैं जो कि यूजुअली हेल्प करते हैं कहीं ट्रांसपोर्टेशन में, बहुत इसको हेल्प करते हैं कि कहीं इधर से उधर ले जाना है तो भाई हम थ्रू व्हील्स इसको बहुत ईजिली मूव करा सकते हैं, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर्स के कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको दिख रहे होंगे कि it is a static device. पहला पॉइंट तो ये है, works on the principle of mutual induction. Principle इसका म्यूचुअल इंडक्शन है, ये एक पॉइंट लिखा हुआ है, पर इसको हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए works on the principle of mutual induction. Third point की बात करें तो ये लिखा है कि transformer transforms voltage from one level to another level without changing the frequency. Now this is very important guys कि ट्रांसफॉर्म, हमारा जो ट्रांसफार्मर है वो क्या करता है, वोल्टेज को एक लेवल से दूसरे लेवल तक ले जाता है and it is not important, it is not necessary कि वो लेवल को ऊपर ही करे, लेवल को वो नीचे भी कर सकता है। मतलब अगर वोल्टेज 220 किलो वोल्ट का है तो उसको वो 110 भी कर सकता है, उसको 440 भी कर सकता है, डिपेंडिंग कि ट्रांसफार्मर का कौन सा साइड, प्राइमरी साइड या सेकेंडरी साइड कौन सा ज़्यादा है। तो ये इन सब चीज़ों को समझेंगे, but third point should be clear to you कि भाई ट्रांसफार्मर जो है ट्रांसफॉर्म करता है वोल्टेज को one level to another level without changing the frequency. The next point is it has very high efficiency. Guys transformer एक ऐसा डिवाइस है, एक ऐसा मशीन, इलेक्ट्रिकल मशीन के अंदर हम इसको कंसिडर करते हैं तो एक ऐसा मशीन है बेसिकली जो जिसकी एफिशिएंसी बहुत हाई होती है, और कितनी, तो 96 टू 99% होती है। मतलब एफिशिएंसी हाई क्यों होगी? क्योंकि लॉसेस बहुत कम होते हैं। हम इस तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग करते हैं कि लॉसेस बहुत कम होती हैं, ठीक है।
अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है कि as it is a high efficient device the output power is considered to be equal to input power and also it is called as constant power device. ठीक है, इसको हम लोग कांस्टेंट पावर डिवाइस कहते हैं, मतलब जो पावर इनपुट पे दिया है हमने वही पावर आउटपुट पे भी मिलेगा। ठीक है, तो हम इस सारे पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। आ, आ, ये हटा दीजिएगा कंप्यूटर जी। ठीक है, तो स्टैटिक डिवाइस सबसे पहला पॉइंट तो है कि भाई स्टैटिक डिवाइस है। अब स्टैटिक डिवाइस को हम समझते हैं, स्टैटिक का मतलब होता है रुका हुआ, मतलब इसमें स्टैटिक क्यों बोला है, क्योंकि भाई पहली बात तो ये कि इसमें कोई भी मूविंग पार्ट्स नहीं है, मतलब कोई ऐसा पार्ट नहीं है जो मूव कर रहा हो सिवाय पहियों के। तो पहिए तो मूव करने चाहिए यार, वो तो बेसिकली स्ट्रक्चर उसके कंस्ट्रक्शन में नहीं आता। जो व्हील्स मैंने आपको दिखाए थे that is only for transportation purpose. तो स्टैटिक डिवाइस है क्योंकि इसमें कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है, कुछ भी ऐसा, कोई ऐसा पार्ट नहीं है जिसकी वजह जो घूम रहा हो। तो that is why यहाँ पे कुछ ऐसे लॉसेज नहीं होते जो रोटेशन की वजह से होते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ तो फ्रिक्शनल लॉसेज। अब देखो फ्रिक्शन तभी होगा जहाँ पे मोशन होगा, अगर मोशन नहीं है तो फ्रिक्शन नहीं होगा and that is why friction losses transformer में नहीं होते। दूसरे अगर हम बात करें विंडेज लॉसेज, फ्रिक्शन लॉस नहीं होता। विंडेज लॉसेज क्या है भाई, अगर कोई रोटेटिंग पार्ट होता है और बहुत तेज़ी से चल रहा है, even we when we move with a higher speed, किसी अगर हम तेज़ी से चले तो डेफिनेट सी बात है कि विंड जो है, हवा जो है, वो क्या करेगा, अपोज करेगा आपके मोशन को। डेफिनेट उसी तरीके से सिमिलरली जो हमारे पार्ट्स होते हैं ट्रांसफार्मर में, चूँकि वहाँ पे कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है तो वो घूम नहीं रहा है एंड वो किसी स्पीड से चल नहीं रहा है, तो इस वजह से वहाँ पे विंड का कोई ऑपोजिशन नहीं होगा, तो विंडेज लॉसेस भी यहाँ पे एब्सेंट होते हैं। तो देखो दो लॉसेस मेन लॉस, ये भी बहुत बड़े लॉसेस होते हैं, तो ये दो लॉसेस यहाँ पे नहीं है, इस वजह से ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी बहुत हाई है because it is a static device. Static क्यों? क्योंकि स्टैटिक इसीलिए क्योंकि भाई इसमें कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है। ठीक है, एंड स्टैटिक एक मायने इस, इस इसलिए भी कहा जाता है इसको स्टैटिक डिवाइस क्योंकि यहाँ पे जो ईएमएफ जो इंड्यूस होता है ईएमएफ, वो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ है। अब स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या है वो हम प्रिंसिपल के अंदर पढ़ेंगे। ठीक है, तो स्टैटिक डिवाइस इसको कहा गया है, it is a static device. Second point था हमारा कि भाई हमारा जो ट्रांसफार्मर है उसकी हाँ इट ट्रांसफॉर्म्स, सेकंड पॉइंट था हमारा कि transforms voltage from one level to another level. अब वो मैंने आपको समझा दिया कि डेफिनेटली कि भाई 220 से ये 440 भी कर देगा और हो सकता है 220 से ये 110 भी कर दे।
कुछ भी कर सकता है, 440 क्या हाई भी कर, और भी हाई कर सकता है, ये 33 के वी भी कर सकता है। डिपेंड करता है कि हमने वाइंडिंग्स किधर ज़्यादा लगाई या फिर डा-, वाइंड, नंबर ऑफ वाइंडिंग्स पर डेफिनेटली डिपेंड करता है। 220 को 110 भी कर सकता है, 55 भी कर सकता है, 25 भी कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसके वोल्टेज को एक लेवल से दूसरे लेवल तक ले जा सकते हैं and without changing the frequency. जो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि भाई हाँ, जो इनपुट में फ्रीक्वेंसी दी है, जो सोर्स की फ्रीक्वेंसी है, वही फ्रीक्वेंसी आउटपुट पे भी मिलेगी। यानी अगर 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी वाला सोर्स लगाया आपने तो आउटपुट पे भी 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मिलेगी अपन, ठीक है। थर्ड पॉइंट था कि it has very high efficiency and मैंने आपको बताया एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर एग्जाम में पूछा जाए तो 96 टू 99% के रेंज वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन में होगा कि the efficiency range of the range of efficiency of a transformer is, तो वहाँ पे चार ऑप्शंस होंगे और चार ऑप्शंस में से 96 टू 99% के बीच में जो भी होगा रेंज वो आपको सेलेक्ट करनी है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी बहुत हाई होती है, ठीक है। इवन टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर पढ़ेंगे तो उसमें वहाँ पे हम ये भी पढ़ेंगे कि जो हमारा कोर टाइप ट्रांसफार्मर है उसकी एफिशिएंसी थोड़ी कम होती है as compare to shell type transformer, ठीक है। तो हमारा थर्ड पॉइंट क्लियर हो गया कि हाई एफिशिएंसी। अब देखो, जब हम पढ़ाई करते हैं, जब हम अ, अपनी स्टडीज़ करते हैं ट्रांसफार्मर के बारे में, तो हम मान के चलते हैं कि ये 100% एफिशिएंट ट्रांसफार्मर, 100% अगर होगा, 99% है ऑलमोस्ट। हम, हम तो पहले ही कह रहे हैं कि भाई प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर भी 99% एफिशिएंट है, तो हम मान ही लेते हैं कि 100% है। अगर ऐसा हम मानते हैं तो हम कहते हैं कि भाई ये कांस्टेंट पावर डिवाइस है। क्या है ये? एक कांस्टेंट पावर डिवाइस है, मतलब जो इनपुट पे पावर दिया वही उतना ही पावर मुझे आउटपुट पे मिल गया। इसका मतलब अगर मैं लिखूं वी वन आई वन इनपुट का पावर, तो बराबर होगा ये वी टू आई टू के, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखेंगे। इससे हम डिराइव करते हैं अपना ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो, जो कि बाद में हम करेंगे, ठीक है गाइस। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट्स क्या क्या, क्या क्या हैं पीपीटी में। ओके, सो एप्लीकेशन देखिए, अगर एप्लीकेशन की बात करें ट्रांसफार्मर की, तो ट्रांसफार्मर का एप्लीकेशन जो है ये है कि भाई इसको हम पावर सिस्टम में यूज़ करते हैं to step up the voltage. मैंने आ, ये बताया हुआ कि पावर सिस्टम में इसको बहुत एक्सटेंसिवली, मतलब एक्सटेंसिव यूज़ है इसका पावर सिस्टम में, और रीज़न ये है कि भाई हम लॉसेज रिड्यूस करना चाहते हैं, and that is why it is written as की used in power system to step up the voltage so that losses can be reduced. अब मैंने आपको बताया हुआ है कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। मोस्टली हम आ, इंडिया आ, तो इससे पहले हम सारे पहले पॉइंट्स पढ़ लें, उसके बाद मैं आपको पॉइंट वाइज पॉइंट एक्सप्लेन कर दूंगा।
तो सेकंड पॉइंट ये है कि in electronic and control circuit for impedance matching. Electronic and control circuit में हम इसको इस्तेमाल करते हैं इम्पिडेंस मैचिंग के लिए। इम्पिडेंस मैचिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है हमारे ट्रांसफार्मर को। थर्ड पॉइंट है कि in power electronics for pulse gate triggering. Power electronics में भी इसका इस्तेमाल है और वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं हम पल्स गेट को ट्रिगर करने के लिए, ठीक है। पल्स गेट ट्रिगरिंग के लिए मतलब बेसिकली गेट को ट्रिगर करने के लिए हम पल्स देते हैं जो यूजुअली ऑन करता है थायरिस्टर को, वो मैं आपको भी एक्सप्लेन कर दूंगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा इन वोल्टेज रेगुलेटर्स। देखो वोल्टेज रेगुलेटर एक बहुत पुराना एप्लीकेशन है, मतलब पूरा बहुत पुराना डिवाइस है जिसमें हम ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते थे, अभी भी किया जाता है बहुत सारी जगहों पे। तो यूज़ काफ़ी कम हो गया वोल्टेज रेगुलेटर्स में ट्रांसफार्मर का, but still there are some kind of voltage regulator जहाँ पे इस्तेमाल हम करते हैं ट्रांसफार्मर्स को, ठीक है। पीपीटी हटा दीजिएगा। ओके, तो देखिए ट्रांसफार्मर की हम बात कर रहे हैं कि भाई पहला पॉइंट मैंने देखा है एप्लीकेशन में, एप्लीकेशन की अगर बात करें हम तो ट्रांसफार्मर का एप्लीकेशन है पावर सिस्टम। अब पावर सिस्टम में क्या है कि भाई पावर सिस्टम में हम ये जानते हैं कि पावर सिस्टम में मुझे वोल्टेज अप करना है। अप क्यों करना है भाई? क्योंकि भाई हम बहुत लंबे लंबे ट्रांसमिशन लाइन्स बिछा रहे हैं, बहुत लंबे ट्रांसमिशन लाइन्स बिछा रहे हैं, इतने लंबे कि भाई तीन तीन सौ किलोमीटर के लाइन्स बिछा दिए मैंने। अब 300 किलोमीटर की लाइन जब ट्रांसमिशन लाइन बिछाए मैंने तो मुझे पता है इतनी लंबी तारें काफ़ी लॉस करेंगी, और लॉस कैसा, तो कॉपर लॉस होगा। अब कॉपर लॉस की बात पे आते हैं तो कॉपर लॉस होता है आई स्क्वायर आर। नाउ अगर आई स्क्वायर आर, आर आप जो इंजीनियर्स हैं, जो भी इंजीनियर्स हैं जो ट्रांसमिशन लाइन डिज़ाइन कर रहे हैं, मुझे पता है कि वो इंजीनियर्स भरोसेमंद, उन पर भरोसा कर लिया मैंने, और मुझे पता है ये इंजीनियर्स एक ऐसे इंजीनियर है कि भाई ये एक ऐसा कंडक्टर चूज करेंगे जिसको हम हम कह सकते हैं कि एफिशिएंट, मतलब ऑप्टिमम ऑप्टिमम पैसों, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस होगा, मतलब कम पैसों में, मिनिमम पैसों में अच्छे रेजिस्टेंस वाला तार हमने लगा दिया, ट्रांसमिशन लाइन लगा दिया। तो इससे कम और मतलब पैसे भी कम चाहिए आपको। अब सरकार कहेगी आपसे पैसे इतने मत खर्च करो, लेकिन रेजिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा ही रहे तो चलेगा। अब चांदी का हम कंडक्टर यूज़ कर सकते थे जिससे क्या होता, रेजिस्टेंस और डिक्रीज होता, पर इतना महंगा होता कि यार लोग कहते हैं यार इतना महंगा लगा के तुम आ, और महंगा ऐसा नहीं होता कि महंगा वो लगा देते, फिर ये जो कॉस्ट है आप पे रिफ्लेक्ट करता कि भाई इसकी मेंटेनेंस का जो कॉस्ट है, जो आपके बिजली बिल के फॉर्म में आता है, जो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल होता है, वो बिल में आपको ये सारे कॉस्ट ऐड हो जाते, तो आप भी खुश नहीं होते, सरकार भी खुश नहीं होती और इंजीनियर्स गालियाँ सुनते। तो हम ये ऐसा कभी नहीं चाहेंगे कि हम इंजीनियर्स को कोई गाली दें। तो भाई हमने लगाया एल्युमिनियम का कंडक्टर। अब एल्युमिनियम का कंडक्टर लगाने से क्या हुआ कि भाई सरकार के पैसे बच गए, ये कॉस्ट आप पे रिफ्लेक्ट नहीं हुआ।
लेकिन रेजिस्टेंस एक ऑप्टिमम वैल्यू का ले लिया मैंने, तो मेरे पास ऑप्शन नहीं रहेगा कि मैं आर को वेरी करूं। मतलब कॉपर लॉस अगर कम करना है तो आर को आप वेरी नहीं कर सकते, आर फिक्स हो गया, ठीक है। अब बच गया मेरे पास एक ही ऑप्शन कि हाँ आई को कम करना है। भाई आई को कम करना है तो कैसे करेंगे? आई को कम करने का एक तरीका है भाई, वी को इंक्रीज, देखो ओम्स लॉ जब फॉलो नहीं होता है तो V inversely proportional to I होता है, मैंने ये क्लास में बताया है आपको, ठीक है। तो V inversely proportional to I होता है और V जब I को हम, अ, V को इंक्रीज करते हैं तो I decrease होगा डेफिनेटली। तो मैंने ये कहा आपसे कि पावर सिस्टम में हम ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं वोल्टेज लेवल को अप करने के लिए, so that losses can be ignored, uh, losses can be reduced, ignored तो नहीं। तो I reduce हो रहा है तो कॉपर लॉस की बात हम कर रहे थे ना, तो I reduce होगा तो डेफिनेट सी बात है कॉपर लॉस भी रिड्यूस होगा। देखो कॉपर लॉस रिड्यूस, एक कॉपर लॉस इतना बड़ा फैक्टर हो जाता है कि मुझे रिड्यूस करना ही करना है। तो that is why we use transformer in our power system, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट क्लियर है। सेकंड पॉइंट है हमारा कि हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स में और कंट्रोल सर्किट्स में हम इसको इस्तेमाल करते हैं फॉर इम्पिडेंस मैचिंग। देखो for impedance matching, impedance matching basically क्या है कि जैसे लेट्स से मेरे पास एक सोर्स है, मेरे पास एक सोर्स है एंड मेरे पास एक लोड है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि जो सोर्स का आउटपुट रेजिस्टेंस है या आउटपुट इम्पिडेंस है वो हाई है, ठीक है, मैंने कहा ये हाई है एंड लेट्स से कि इसका इनपुट इम्पिडेंस जो है वो लो है। अब देखो हाई है और ये लो है, अब दोनों को हम कनेक्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते भाई? इसका इम्पिडेंस अलग है, इसका इम्पिडेंस अलग है, तो इनको मैच कराना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि भाई आप इन दोनों को डायरेक्टली कनेक्ट कर दो। तो इसके बीच में एक डिवाइस हम इस्तेमाल करेंगे ऐसा जो कि इम्पिडेंस मैचिंग का काम करे, मतलब या तो इसके इसको हाई कर दे और इसके बाद इसको मैच करा देंगे, तब हम कनेक्ट कर देंगे। तो हम वहाँ पे ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं जहाँ पे मुझे इम्पिडेंस मैचिंग कराना हो, बेसिकली कंट्रोल सर्किट्स में, यानी कंट्रोल सिस्टम्स के जो सर्किट्स होते हैं, कंट्रोल डिवाइसेस जो होते हैं, उन सर्किट्स में हम ट्रांसफार्मर्स का इस्तेमाल करते हैं for the purpose of impedance matching and electronic circuits में भी बहुत जगह इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्लियर है। थर्ड पॉइंट पे आते हैं। थर्ड पॉइंट ये कहता है, थर्ड पॉइंट में हमने कहा कि हम पावर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस में गेट, पल्स गेट ट्रिगरिंग के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। अब पल्स गेट ट्रिगरिंग आपको पता है, अगर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करेंगे तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, देखो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में एक डिवाइस आता है S C R, silicon control rectifier, जिसको आप थायरिस्टर कहते हैं। तो थायरिस्टर बेसिकली एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम गेट के थ्रू ऑन करते हैं। तो गेट के थ्रू, इसी वजह से बहुत अच्छा कंट्रोल्ड रेक्टिफायर कहा जाता है उसको, silicon controlled rectifier. Rectifier is basically a diode. आपको पता है डायोड एक अच्छा एक रेक्टिफायर है, but when we talk about controlled rectifier, तो हम वहाँ पे चाहे तो जैसा आउटपुट चाहे वैसा आउटपुट ले सकते हैं, बिकॉज वी कैन कंट्रोल. तो कंट्रोल करने के लिए मुझे, मेरे पास ऐसा कंट्रोल होना चाहिए कि मैं इसे जब चाहे तब ऑन कर दूं और जब चाहे तब ऑफ कर दूं। तो एससीआर यानी कि थायरिस्टर एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम पल्स गेट ट्रिगरिंग के थ्रू ट्रिगर कर देते हैं, यानी और किक करते कैसे हैं, ये हम करते हैं ट्रांसफार्मर की मदद से, ठीक है। तो थर्ड एप्लीकेशन हो गया आपका। इसके बाद है वोल्टेज रेगुलेटर्स में। तो वोल्टेज रेगुलेटर्स आप पुराने भी देखते होंगे, बहुत पहले जो वोल्टेज रेगुलेटर्स आते थे वहाँ पे ट्रांसफार्मर, जब आप उसको कभी खोला होगा, और मुझे पता है बहुत सारे बच्चों ने देखा हुआ है ट्रांसफार्मर उसके अंदर, क्योंकि पहले के वोल्टेज रेगुलेटर्स जब रिप्लेस हुए थे तो लोगों के पास वो खाली बच गए थे स्क्रैप की तरह, तो उसे खोल के हम देखा करते थे, मैंने भी किया है और बहुत सारे लोगों ने किया होगा। तो वहाँ पे एक ट्रांसफार्मर दिखता था, तो ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल हम काफ़ी पुराने टाइम से करते आ रहे थे वोल्टेज रेगुलेटर की तरह, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन था हमारे ट्रांसफार्मर का। अब हम पढ़ेंगे इसके हर एक पार्ट के बारे में कि क्या-क्या पार्ट्स हैं, कौन-कौन से पार्ट्स हैं और क्या-क्या पार्ट्स, जो भी पार्ट्स हैं वो क्या-क्या फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो क्या-क्या पार्ट्स हैं, ये पार्ट्स क्या-क्या फंक्शंस प्ले करते हैं, वो सारी चीज़ें हम देखते हैं। कंप्यूटर जी दिखाइएगा, हाँ नीचे ये थोड़ा और कर दीजिए, ओके। तो देखिए कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रांसफार्मर की अगर हम बात करें तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कि सम ऑफ द, मैंने लिखा हुआ है some of the important parts of transformer are, और वो पार्ट्स हैं magnetic core, windings, insulation, bushings, conservator and breather, explosion vent. ये कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं ट्रांसफार्मर्स के जो आपको पढ़ने हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एग्जाम कौन से यार, एग्जाम ये जो कंस्ट्रक्शन है ये पूरा आपके किसी भी लेवल ऑफ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एग्जाम में पूछे जाते हैं बहुत रेयर, फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, तो आप इसको इग्नोर कर नहीं कर सकते, आ, कर सकते कंस्ट्रक्शन को, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मैग्नेटिक कोर से। थोड़ा नीचे आएंगे हम अभी, ऊपर ऊपर sorry, okay. So magnetic core की बात करें तो मैग्नेटिक कोर देखिए कैसा है, मैं आपको पिक्चर में भी दिखा दिया है और दोनों साइड का व्यू दिखाया है मैंने आपको। तो पिक्चर में पहला जो है वो आपको दिखा रहा है कि किस तरीके से हम मैग्नेटिक कोर को डिज़ाइन करते हैं। बेसिकली क्या होता है, सिंगल लैमिनेशन आपको दिख रहा होगा, एक लैमिनेशन होता है, इसके बहुत सारे पीसेज होते हैं, इनको कनेक्ट करके हम एक पूरा मैग्नेटिक कोर बनाते हैं। तो ऐसा करते क्यों है ये तो हम समझेंगे अभी, पर मैग्नेटिक कोर दिखता ऐसा है, ठीक है। और इसके ऊपर हम फिर वाइंडिंग्स को वाउंड करते हैं। तो आपको दिख रहा है इसके फंक्शन, इसके फंक्शन लिखे हुए हैं पॉइंट वाइज कि it support mechanical support to the winding. Mechanical support का मतलब क्या हुआ कि भाई वाइंडिंग को कहीं तो रखना है, कहीं तो बांधना है, कहीं तो इसको फंसाना है। तो कहाँ फंसा है भाई, ये फंसा दिया मैंने मैग्नेटिक कोर में। मैग्नेटिक मैकेनिकल सपोर्ट अगर मुझे देना था तो मैंने उसको मैग्नेटिक कोर पे दिया है, ठीक है।
अब ये है क्या? It is a bundle of silicon steel lamination. भाई ये बने, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है सिलिकॉन स्टील लैमिनेशन। बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है कि हमारा जो, अ, ट्रांसफार्मर का कोर है वो किससे बनाया जाता है, तो बहुत सारे ऑप्शन हो गए वहाँ पे, कास्ट आयरन होगा, सिलिकॉन स्टील होगा, फिर आपका, अ, और भी सारा अलग-अलग तरीके के स्टील्स गिवन होते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि हम ट्रांसफार्मर के कोर को सिलिकॉन स्टील लैमिनेशन से बनाते हैं, ठीक है। अब लैमिनेशन क्यों करते हैं? तो laminated to reduce eddy current loss. किस लिए करते हैं भाई? एडी करंट लॉस को रिड्यूस करने के लिए हम लैमिनेशंस करते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका थर्ड पॉइंट। फोर्थ पॉइंट पे आते हैं, मटेरियल यूज फॉर लैमिनेशंस। अब लैमिनेशंस के लिए कौन-कौन से चीज़ों का, कौन-कौन से सब्सटेंस का इस्तेमाल करते हैं भाई? Impregnated paper, oxide paints, clay. Impregnated paper जो होता है, आप सर्च करेंगे कभी गूगल में तो आपको दिख जाएगा, ये बेसिकली काइंड ऑफ पेपर है। आ, उसके बाद ऑक्साइड पेंट्स, पेंट्स का भी ऑक्साइड, ऑक्साइड का पेंट मतलब आ, ये बेसिकली केमिकल रिएक्शंस के थ्रू बनाए जाते हैं, तो ऑक्साइड पेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। एंड क्ले, क्ले यानी कि चीनी मिट्टी, ठीक है। तो इन सब का इस्तेमाल करके हम लैमिनेशंस बनाते हैं, ठीक है। आ, इसको हटा दीजिएगा, ठीक है। तो मैंने ये समझा पहली बात तो ये कि भाई कोर के बारे में, कोर करता क्या है, तो कोर एक मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है किसको भाई? वाइंडिंग्स को। वाइंडिंग को कहीं फंसाना होगा, कहीं बांधना होगा, तो कहाँ बांधेंगे हम भाई? मैग्नेटिक कोर में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये था कि हम बनाते कहते हैं कैसे हैं, तो it is a bundle of silicon steel lamination. मैंने बता दिया कि ये एक आपको दिख रहा है, ये ऐसे ऐसे हम बहुत सारे को स्टैक कर देंगे, एक साथ ऐड कर देंगे, एंड फिर जो निकल के आएगा, जो बन के आएगा वो हमारा मैग्नेटिक कोर होगा, ठीक है। ये हमारा हो गया सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट है कि इसको हम लैमिनेशन करते हैं to reduce eddy current loss. And guys, अगर आपने मेरे पहले के सेशंस नहीं देखे हैं, जिन्होंने भी नहीं देखे हैं, पहले मैग्नेटाइजेशन का सेशन होगा मेरा एक, जो कि पहले, आपको इसी चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और आपको मिलेगा कहाँ? बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आप जब जाएंगे तो वहाँ पे एसी फंडामेंटल्स के लास्ट लेक्चर 24, 25, I guess 23, 24 होगा, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक सर्किट लिखा है, तो वहाँ पे मैंने एडी करंट के बारे में बताया है। बहुत सारे बच्चों को मुझे पता है आज भी डाउट है कि एडी करंट लॉस क्या है, हिस्टेरेसिस लॉस क्या है, दे आर स्टिल कंफ्यूज्ड और नहीं पता कि एडी करंट लॉस आता कैसे है। मतलब, आ, बहुत सारों को पता होगा कि हाँ यार it is a, loop current, loop current loss, loop बनता है वहाँ पे, बट लूप कैसे बनता है तो आपको अगर वो जानना है, बट स्टिल जब मैं लॉसेस को डिस्कस करूँगा ट्रांसफार्मर में तब भी मैं आपको बता दूंगा कि एडी करंट लॉस होता क्या है। देखो एडी करंट लॉस होता क्या है जब मुझे पता लग गया तब मैंने ट्रांसफार्मर को इस तरीके से डिज़ाइन कर दिया कि मैं एडी करंट लॉस को रिड्यूस कर दूं। अब भाई आप डॉक्टर के पास जाओगे और आप कहोगे कि यार मुझे ये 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 ये, ये सारी बीमारी है, तो डॉक्टर पहले से पढ़ के आया हुआ है कि हाँ यार इस बीमारी का ये इलाज है, तो पहले पता होना चाहिए कि बीमारी है क्या, मतलब एडी करंट लॉस है क्या, एंड then after हम उसका क्योर ढूंढ सकते हैं। तो इसीलिए आपको पहले ये पता होना चाहिए कि एडी करंट लॉस है क्या, तब मैं आपको यहाँ पे समझा सकता था कि हम किस तरीके से इसको लैमिनेट करके पतले स्टैक्स में किस तरीके से हम इस लॉस को रिड्यूस करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं देखा जहाँ पे ये नहीं पूछा गया हो कि भाई एडी करंट लॉस को रिड्यूस करने के लिए क्या मेथड यूज़ करते हैं। तो हम बेसिकली उसको थीन सीट्स ऑफ लैमिनेशंस में डिवाइड कर देते हैं एंड लैमिनेट कर देते हैं। थीन सीट्स ऑफ, थीन शीट में डिवाइड करके लैमिनेट कर देते हैं, ठीक है। तो ये एक मेथड है जिसके थ्रू हम एडी करंट लॉस को रिड्यूस कर देते हैं। चलिए, ये हमारा हो गया अबाउट मैग्नेटिक कोर। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पार्ट ऑफ ट्रांसफार्मर पे। नेक्स्ट है हमारा वाइंडिंग्स। देखो वाइंडिंग्स की बात करें तो दो तरीके की बेसिकली वाइंडिंग्स है हमारे पास। एक है हमारे पास कंसेंट्रिक वाइंडिंग और एक है हमारा सैंडविच वाइंडिंग। अब सैंडविच खाने वाला सैंडविच नहीं, हाँ मगर उसी के जैसा, मतलब हम कुछ ऐसा ही कुछ प्रोसेस कर रहे हैं जिसके लिए हमने इसका नाम दिया है सैंडविच वाइंडिंग। कंसेंट्रिक और सैंडविच क्या है और इन दोनों में अलग अलग वाइंडिंग्स हमने क्यों की, इसका रीज़न मैं आपको अभी ही बता दूंगा। तो ये दो वाइंडिंग्स मैंने दिखाई है, कंसेंट्रिक वाइंडिंग आपको दिख रहा होगा, सैंडविच वाइंडिंग बगल में है, ठीक है। आ, इसको हटा दीजिएगा पीपीटी। ओके, तो देखिए कंसेंट्रिक वाइंडिंग जो है हमारा, बेसिकली हम कंसेंट्रिक सर्कल्स आपको पता होगा, कंसेंट्रिक सर्कल्स कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो सिमिलरली हम क्या करते हैं, किसी उसके ऊपर जब कंसेंट्रिक इस तरीके से बनाते हैं तो ये हमारा वाइंडिंग जो होता है कंसेंट्रिक वाइंडिंग होता है। अब सैंडविच वाइंडिंग क्या होता है कि भाई हमने क्या किया, ये मेरा लो वोल्टेज वाइंडिंग था, अब इसके बीच में मैंने कुछ इस तरीके से वाइंडिंग की कि यहीं पे इसके बीच बीच में हाई वोल्टेज वाइंडिंग भी हमने लगा दी। तो अब देखो क्या है, जैसे सैंडविच में क्या करते हैं, दो ब्रेड के ऊपर, दो ब्रेड के बीच में एक लेयर होता है, that is कुछ भी हो सकता है depending on what kind of sandwich it is. तो सैंडविच डिस्कस नहीं करना है यार, सैंडविच का नाम लेके भूख लग गई मेरे को। तो देखो बेसिकली क्या है, सैंडविच के क्या होता है, दो लेयर के बीच में एक लेयर होता है। सिमिलरली लो वोल्टेज के लेयर के बीच में हम हाई वोल्टेज का लेयर डाल देते हैं। तो इस तरीके की वाइंडिंग्स जो होती हैं हमारी, वो सैंडविच काइंड ऑफ वाइंडिंग होती है। और इससे क्या होता है कि लॉसेज, जो लीकेज फ्लक्स है वो बहुत रिड्यूस हो जाता है, बहुत हद तक रिड्यूस हो जाता है। क्यों? क्योंकि भाई लो वोल्टेज का जो फ्लक्स है, देखो चूंकि प्रिंसिपल म्यूचुअल इंडक्शन है तो मुझे पता है कि जो लो वोल्टेज वाइंडिंग में जो फ्लक्स आया है वही लिंक करता है जाके हाई वोल्टेज की वाइंडिंग को, और वहाँ पे प्रिंसिपल स्टार्ट हो जाता है, वहाँ पे वर्किंग उसकी स्टार्ट हो जाती है।
तो हम कुछ ऐसा करते हैं, और ऐसा किया कैसे भाई, सैंडविच वाइंडिंग मैंने इस्तेमाल की। इससे क्या हुआ कि लो वोल्टेज का जो फ्लक्स होगा वो यहीं पे इंड्यूस होगा और हाई वोल्टेज भी मैंने यहीं पे डाला हुआ है, तो क्या हो जाएगा कि यहाँ पे लीकेज फ्लक्स बिल्कुल ही कम होगा, बहुत कम होगा, ठीक है। तो लीकेज फ्लक्स कम हो जाता है तो एफिशिएंसी बढ़ जाती है ट्रांसफार्मर की, लॉसेस कम होते हैं, ठीक है। तो ये एक कंसेंट्रिक और सैंडविच वाइंडिंग का आपका थोड़ा सा, तो ये कंस्ट्रक्शन का सेकंड पार्ट था जिस जिसमें हमने वाइंडिंग्स को पढ़ा। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, ठीक है। पीपीटी दिखा दीजिएगा, नेक्स्ट पार्ट नीचे होगा। ओके, सो हम बात करते हैं अब इंसुलेशन की, और इंसुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है यार। देखो इंसुलेशन क्यों इंपॉर्टेंट है वो तो हम पढ़ेंगे, पर देखते हैं पहले इंसुलेशन करते कैसे हैं। देखो मैंने लिखा है कि यहाँ पे mineral oil is used for insulation. Mineral oil का इस्तेमाल करते हैं हम इंसुलेशन के लिए, और उसमें से कुछ ऑयल के मैंने नाम लिख दिए, जैसे a one of the oil is polychlorinated biphenyls penta erythritol tetra fatty acid, ये एक ऑयल हो गया। कॉमा होना चाहिए यहाँ पे जो कि नहीं है, तो comma natural and synthetic esters. तो ये दो टाइप के ऑयल्स हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं हमारे ट्रांसफार्मर में फॉर द इंसुलेशन. अब इस्तेमाल किए क्यों जाते हैं भाई? क्योंकि मुझे प्राइमरी और सेकेंडरी को इंसुलेट करना है। प्राइमरी और सेकेंडरी को क्यों इंसुलेट करना है भाई? अगर हमने प्राइमरी और सेकेंडरी को इंसुलेट नहीं किया, एक दूसरे से अलग नहीं रखा, तो भाई वहाँ पे क्या होगा कि कंडक्टिव कपलिंग हो जाएगी। कंडक्टिव कपलिंग का मतलब, कंडक्टिव कपलिंग का मतलब होता है कि जैसे दो तारों को, दो अलग अलग तारों को डायरेक्ट जोड़ दो आप, तो वहाँ पे जो कपलिंग होती है उसको हम लोग कंडक्टिव कपलिंग कहते हैं। तो कंडक्टिवली कपल्ड नहीं होना चाहिए हमारा ट्रांसफार्मर, हमारा ट्रांसफार्मर सिर्फ मैग्नेटिकली कपल्ड होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि जैसे भाई हम ट्रांसफार्मर में इलेक्ट्रिकल एनर्जी को पहले मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं and then this magnetic energy is converted into electrical energy. तो ये जो कन्वर्जन है, स्टेज ऑफ कन्वर्जन है, यही होना चाहिए, ठीक है गाइस। तो मैग्नेटिक एनर्जी को जो है, जो हमारा प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग है, ये मैग्नेटिकली कपल्ड होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि oil also provides cooling to the transformer. जो ये ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं, जो ऑयल हमारा इस्तेमाल हो रहा है, ये ऑयल जो होता है ये हमारा ट्रांसफार्मर को कूल करने का भी काम करता है। तो दो बेसिक फंक्शन परफॉर्म करता है हमारा ऑयल, एक तो इंसुलेट करता है प्राइमरी और सेकेंडरी को, second cooling of the transformer, transformer की कूलिंग को, ट्रांसफार्मर के टेम्परेचर को मेंटेन रखने की कोशिश करता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इंसुलेशन। इसके नीचे आएंगे, नीचे आ, हाँ नेक्स्ट पार्ट है हमारा bushings. Bushings is a very important part in the transformer, जो आपको दिखता होगा, बाहर दिख जाता होगा ये। तो ये मैंने आपको डायग्राम दिखाया है कि ये बुशिंग है। और क्यों किया जाता है भाई, क्योंकि हम चाहते हैं कि करंट कैरिंग पार्ट को, जैसे कि जो हमारा कंडक्टर होता है ट्रांसफार्मर को, भाई ट्रांसफार्मर इस्तेमाल करेंगे ना पावर सिस्टम में, तो हम क्या करना है कि जो करंट कैरिंग पार्ट है which is conductor actually, which is transmission line, ठीक है, तो उसको मुझे आइसोलेट करना है ट्रांसफार्मर के साथ, मतलब मेरा बॉडी के साथ कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए। ट्रांस ऐसा नहीं हो कि ट्रांसफार्मर की बॉडी को मैं बाहर टच करूं तो मेरे को करंट लग जाए या मेरे को करंट, मेरे अंदर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो जाए, तो ये ऐसा कभी नहीं चाहेंगे। तो उससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, बुशिंग्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बॉडी को करंट कैरिंग पार्ट से दूर करने के लिए, आइसोलेट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं बुशिंग का। दूसरा फंक्शन है इसका, use to separate transformer from high voltage lines to avoid flash over, ठीक है। फ्लैश ओवर को अवॉइड करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। अब फ्लैश ओवर क्या है ये मैं आपको अभी समझाता हूँ। थर्ड पॉइंट है इसका कि for transformer having voltage greater than 33 kV are either oil filled और कैपेसिटर टाइप, ठीक है। तो कैपेसिटर टाइप है या तैंतीस केवी से ऊपर का जो भी ट्रांसफार्मर होगा उसमें हम जो इस्तेमाल करते हैं बुशिंग, वो ऑयल फील्ड होते हैं या फिर कैपेसिटर टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो एक बार पीपीटी हटा दीजिएगा मित्र जी। देखिए इसको समझते हैं, फ्लैश ओवर क्या है। देखो फ्लैश ओवर, इसमें एक ही पॉइंट समझने वाला वो है कि फ्लैश ओवर क्या है। फ्लैश ओवर बेसिकली है कि भाई जैसे बिजलियां कड़की, वहाँ से कुछ बिजलियां गिरती हैं, जैसे मैं आपको बिल्कुल आम भाषा में बता रहा हूँ, लाइटनिंग सर्जेज कहते हैं जिसको ये टेक्निकल लैंग्वेज में। तो लाइटनिंग सर्जेज जब आते हैं तो क्या होता है कि लाइटनिंग सर्जेज जैसे ही गिरी लेट से, तो लेट से कि ट्रांसफार्मर के किसी एक पार्ट पे गिरी, तो भाई तार पे बेसिकली वो आता है करंट कैरिंग पार्ट, जो हमारा कंडक्टर है, जो तार है, जो ट्रांसमिशन लाइन है, उस पर आके गिरा। अब क्या होगा, वो इतना हाई होगा कि वो डिस्चार्ज होना चाहेगा ग्राउंड में। तो जब बहुत हाई वोल्टेज लाइटनिंग सर्जेज आती हैं तो क्या होता है, वो ट्रांसफार्मर के सॉरी कंडक्टर पे आता है और कंडक्टर से वो पाथ ढूंढता है कि वो भाई कहाँ चले जाए, ग्राउंड में चले जाए, कि ground is a zero potential, तो ज़ीरो पोटेंशियल पे वो जाना चाहेगा, हाई टू लो फ्लो करता है भाई। तो क्या होगा कि वहाँ पे अब अगर ऐसे पार्ट पे पड़ जाए तो बुशिंग क्या करता है, उसका रोकने का काम करता है कि भाई आया और उसको रिटर्न कर दिया उसने, उसको कोई और पाथ प्रोवाइड कर दिया, उसको बॉडी में एंटर नहीं करने देगा या ट्रांसफार्मर के थ्रू नहीं आने देगा, क्योंकि भाई जो फ्लैश ओवर आएगा वो 500 के we lightning surges जो होंगी वो लगभग 500 के वी की होंगी। अब ट्रांसफार्मर इतनी रेटिंग का है ही नहीं, अब ट्रांसफार्मर है लेट से 33 केवी का, तो 500 केवी का अगर वोल्टेज उस पर आ गया या उसकी बॉडी में आ गया या वायर्स पे चला गया किसी के थ्रू, तो सारा ट्रांसफार्मर जो है जल जाएगा, वो बर्न कर जाएगा, पूरा ख़राब हो जाएगा, सारे फंक्शन बर्बाद हो जाएंगे। तो इतने महंगे महंगे ट्रांसफार्मर हम ये भाई रिस्क नहीं ले सकते कि भाई अगर माना कि 100 साल में एक बार आता हो लाइटनिंग सर्जेस, पर तब भी हम इतना खतरा नहीं उठाएंगे कि भाई 100 साल में एक बार आता है, इसका मतलब ये नहीं कि कभी। तो नेचर के साथ भैया अगर नेचर कुछ दिक्कत दे रहा है तो उसको दिक्कत को कम करना है, उसकी पॉसिबिलिटीज़ को मुझे अवॉइड नहीं करना, वो कभी भी हो सकता है। तो that is why flash over को हम आ, हटाते हैं, अवॉइड करते हैं, बाई विच, थ्रू विच, तो वो है हमारा बुशिंग, ठीक है, बुशिंग हो गया। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारा कंजर्वेटर एंड ब्रीदर। ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आ, हमारा पूरा का पूरा ट्रांसफार्मर को समझना, क्योंकि भाई कंजर्वेटर एंड ब्रीदर से भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। पर इसमें एक पार्ट है जो मैंने डिस्कस नहीं किया है and that is Buchholz relay, क्योंकि बुकल्स रिले जो है एक अलग ही पार्ट है और एक अलग ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं जिससे क्वेश्चंस, तो उसको मैं अलग टॉपिक में डिस्कस करूंगा, आप उसके लिए टेंशन मत लेना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे है कि conservator is an air tight cylinder, और वो डायग्राम में यहाँ पे बना हुआ है, air tight cylinder use to prevent oil from coming in quite contact with air when short circuits और फॉल्ट अकर्स। तो देखो क्या होता है कि भाई हम मॉइस्चर या फिर मॉइस्चर uh, का कंटेंट जो है किसी तरीके से ऑयल में ना चले जाए, क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट अगर ऑयल में चला गया तो क्या कर देगा, ऑयल की जो ऑयल की प्रॉपर्टी है, जो मिनरल ऑयल्स यूज़ कर रहे हैं हम इंसुलेशन एंड कूलिंग के लिए, उसकी प्रॉपर्टीज़ को वो बर्बाद कर देगा। और बर्बाद भी ना किया तो डेटोराइट कुछ हद तक तो कम कर ही देगा। तो हम कभी नहीं चाहेंगे कि जो एयर में मॉइस्चर्स हैं, जो ओस की बूंद, जैसे आप उसको ओस की बूंदें कह सकते हो, तो वो किसी भी फॉर्म में या कैसे भी हमारे ऑयल तक पहुंच जाए, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं कंजर्वेटर को। कंजर्वेटर जो है एयर टाइट सिलेंडर होता है, बिल्कुल एयर टाइट, इसके अंदर हवा घुस ही नहीं सकती, ठीक है। एंड इसको हम आधा भर के रखते हैं ट्रांसफार्मर ऑयल से कि भाई कभी कमी कम हो जाए, मतलब ट्रांसफार्मर जब हीट होता है तो धीरे धीरे क्या होता है कि ऑयल जो है वो वॉलेटाइल होते हैं थोड़े से, तो वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगेंगे। तो लेवल जब गिरता है तो हम कंजर्वेटर में कुछ तेल पहले से डाल के रखते हैं रिजर्व, जैसे आपकी गाड़ियों में रिजर्व होता है एक कि हाँ आधा लीटर जो है रहेगा, वो आपको दिखेगा नहीं, वो इमरजेंसी के लिए रहेगा। सिमिलरली कंजर्वेटर में भी हम हाफ फील्ड ऑयल जो है भर के रखते हैं, आधा भर के रखते हैं, ताकि जब भी कमी हो मेन टैंक में, ट्रांसफार्मर टैंक में, तो हम इसको दे दें भैया, ठीक है। नेक्स्ट है कि breather protects the transformer from coming in contact with moisture. तो ब्रीदर क्या करता है भाई, ब्रीदर बेसिकली क्या करता है कि मॉइस्चर को कांटेक्ट में नहीं आने देता है, वो बताता है कि हाँ यार एक इंडिकेटर है उसके अंदर, उसके ऊपर एक सिलिका जेल होता है। तो ब्रीदर के बारे में भी और डिस्कस करेंगे हम बाद में जब हम बुगर्स रिले को डिस्कस करेंगे। तो ब्रीदर जो है वो ट्रांसफार्मर में मॉइस्चर कंटेंट को नहीं आने देता है और वो उसके लिए सिलिका जेल का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये हमारा इतना पार्ट हो गया ट्रांसफार्मर का आज। तो आ, ये हमारा कंस्ट्रक्शन था बेसिकली ट्रांसफार्मर का। कंस्ट्रक्शन के बाद हम आएंगे प्रिंसिपल पे। प्रिंसिपल क्या है हमारे ट्रांसफार्मर का? देखो अगर प्रिंसिपल की बात करें तो प्रिंसिपल है हमारा म्यूचुअल इंडक्शन। प्रिंसिपल इज हमारा म्यूचुअल इंडक्शन। अब म्यूचुअल इंडक्शन का मतलब है भाई, म्यूचुअल इंडक्शन कैसे होता है इसको हम समझेंगे कैसे। भाई सिंपल, सबसे पहले हम तो बना लें एक सिंपल सा जिस जो स्ट्रक्चर हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं ट्रांसफार्मर में, मतलब बचपन से तो नहीं, जब से भी आपने पढ़ना चालू किया है। तो ये हमारा ट्रांसफार्मर है बेसिक, जिसके थ्रू हम सारा इसी कंस्ट्रक्शन के थ्रू सब कुछ पढ़ेंगे। तो प्रिंसिपल में देखिए क्या होता है। अब देखिए मैं ये कह रहा हूँ प्राइमरी साइड है, या आप इसको पाकिस्तान कह लीजिए, ये एक बट मैं यहाँ बांट दे रहा हूँ, ठीक है। दो सेक्शंस हैं इसमें, ये पाकिस्तान है और इधर हमारा भारत है, ठीक है। इंडिया पाकिस्तान, सॉरी ये पाक और ये मैं इसको इंडिया कह रहा हूँ, ठीक है। अब इसको प्रिंसिपल को हम समझेंगे थोड़ा इसी तरीके से। इंडिया आज इंडिया पाकिस्तान की लड़ाइयाँ होती रहती हैं, तो आज हम लड़ाई देखेंगे कि किस तरीके से इंडिया टैकल करता है इन सारी चीज़ों और कैसे लड़ता है, तो वो हम ट्रांसफार्मर यहाँ पे समझते हैं। देखो अगर हम बात करें कि आखिर हो क्या रहा है, जैसे ही हम अब देखो जिस साइड पे मैंने सोर्स लगा दिया ना वो साइड हो गया प्राइमरी साइड, और जिस साइड पे मैंने लोड लगा दिया तो वो साइड हो गया हमारा सेकेंडरी साइड। अब ऐसा नहीं है कि लेफ्ट साइड वाला ही हमेशा प्राइमरी साइड होगा, राइट साइड वाला ही हमारा सेकेंडरी साइड होगा। It just it depends on कि on which side we are connecting the source. तो सोर्स कहाँ कनेक्टेड है इस बात पे डिपेंड कर रहा है हमारा कि साइड कौन सा है और लोड कहाँ कनेक्ट करें, ठीक है। तो अब लेट्स से कि मैं ये कहा कि भाई मैंने सोर्स लगा दिया, सोर्स लगा दिया, यहाँ से करंट आया, करंट आया, करंट इस करंट की वजह से इसमें फ्लक्स जनरेट होता है। अब ये फ्लक्स क्या करता है, अब देखो मैंने ये कहा कि भाई क्या हुआ कि लेट्स से कि ये पीएम है, पाकिस्तान का पीएम है, इसने आदेश दिया अपने सैनिकों को यानी करंट को कि भाई कुछ गोला बारूद जो है भारत में फेंक के आओ। अब पाकिस्तान है बच्चा, उसको काम रहता नहीं है, खाली देश, उसको कोई मतलब नहीं है, उसको अपने उसका रेवेन्यू देखो बहुत कम, तो खाली देश, उसको करना क्या है? अब देखो इस पर काफ़ी विवादें उठ सकती हैं, पर मैं समझाने के पर्पज़ से कह रहा हूँ, तो इसका किसी भी आ, आ, मैं वो आते हैं ना सीरियल से पहले भाई कि इसका किसी चीज़ से लेना देना नहीं है, तो नहीं है भाई, मैं लड़ना नहीं चाहता, मैं सैनिक नहीं, मैं टीचर इंसान हूँ, ठीक है। तो देखो ये मैंने क्या किया, यहाँ से आदेश आया, इसने सैनिकों को बताया कि भाई गोला बारूद फेंक के आओ, इसने फेंक दिए। ये फेंका क्या, ये फ्लक्स, ये गो बम है। अब ये गोला बारूद इन्होंने फेंके इंडिया पे, अब इंडिया क्या करेगा, जवाबी कार्रवाई करेगा। अब सर्जिकल स्ट्रेट स्ट्राइक में बहुत इंडिया माहिर हो गया, दो तीन कर दिए इसने और बड़ा मज़ा आ रहा है। अब मुझे लगता है आगे कभी लड़ाइयाँ होंगी नहीं, आगे सर्जिकल स्ट्राइक ही होगा। तो इसने प्लान किया कि यार सर्जिकल स्ट्राइक करना है बहुत चुपके से। तो ये क्या करेगा, ये भी एक, अब जैसे इसने देखा तो यहाँ से ऑर्डर आया इस लोड से भाई कि यार कुछ ऐसा करना चाहिए। तो इसने भी क्या किया कि आदेश दिया और यहाँ पे एक और फ्लक्स आया जो इस फ्लक्स को कैंसिल कर रहा है, इस बम को कैंसिल कर रहा है। उतना ही फेंका इन्होंने, ज़्यादा नहीं। इंडिया वाले ऐसे नहीं है हमारा, हम भारतीय ऐसे नहीं है, हम ज़्यादा नहीं, ज़्यादा ऐसा है कि भाई हमारे पास लिमिटेड सोर्सेज है तो हम उसका इस्तेमाल सही जगह करेंगे। तुम जितना वार करोगे उतना करेंगे, फिर चुप हो जाएंगे, ठीक है। इसने उतना ही किया फ्लक्स। अब ये फ्लक्स आउट कैंसिल हो गए, पर एक फ़ायदा ये हुआ, अब देखो ये तो समझाने का तरीका था, बट ये देखो कि भाई इससे हुआ क्या कि इसको भी कुछ इनपुट मिल गया। यहाँ पे करंट, क्या यही करंट हम चाहते थे? देखो अब भर्तियाँ, हमारे यहाँ क्या है, रोज़गार नहीं है, हमारे यहाँ रोज़गार थोड़ा सा कम है। तो अब जब ये लड़ाइयाँ हुई तो हमने भर्ती भर्ती चालू कर दी किसमें, अपने बी एस एफ में या फिर जहाँ भी अपनी सुरक्षा के लिए। तो यहाँ पे भर्ती चालू हो गई एंड रोज़गार अपना बढ़ गया। तो इन लड़ाइयों से एक फ़ायदा तो हुआ है कि अपने इधर रोज़गार बढ़ गए, किसमें, तो भैया डिफेंस फोर्सेस में, ठीक है, ठीक है। तो ये भाई साहब अब देखो ये करंट यहाँ पे बढ़ गया और इससे हमारा ओवरऑल फ़ायदा हो गया इंडिया में। जो हमारे बेरोज़गार व्यक्ति हैं, जो जिनको रोज़गार की चाहत है, और जो हम जैसे आ, आ, लोग हैं जो बहुत दिनों से नौकरी की तलाश में हैं, ये नौकरी बढ़ गई और यहाँ पे फ़ायदा हो गया। तो हम तो फोकस कर रहे हैं भाई कि हमारा फ़ायदा हो गया, बाकी जो लड़ाइयाँ चल रही हैं ठीक है। अब देखो इसको समझते हैं एक टेक्निकल लैंग्वेज में, ये हमारा देशीपन था। तो क्या हुआ कि पहले हमने वोल्टेज सोर्स लगाया, इसकी वजह से करंट आया और करंट की वजह से ये फ्लक्स आया, एंड ये फ्लक्स वैरिइंग फ्लक्स था। तो कुछ दिन पहले इस ट्रांसफार्मर के बढ़ने आने से कुछ दिन पहले या कह लो कुछ सालों पहले एक इंसान आया था जिसका नाम फराडे था। अब फराडे क्या करता था, फराडे ने किया क्या, कहा क्या था, तो फराडे ने दो लॉ दिए थे। एक लॉ दिया था first law of electromagnetic induction, Faraday's first law of electromagnetic induction and Faraday's second law of electromagnetic induction. कितना तेज इंसान था, मतलब पहले जो लॉ दिया उसको फर्स्ट लॉ बोल दिया, बाद में जो लॉ दिया उसको सेकंड टाइम जो लॉ दिया उसको सेकंड लॉ बोल दिया। भाई मैं भी कर सकता हूँ ये, पर हाँ मैं वो नहीं कर सकता जो उन्होंने किया। उन्होंने क्या किया कि फर्स्ट लॉ में ये बताया कि भाई कहीं भी अगर फ्लक्स वैरी कर रहा है किसी वायर में या किसी कंडक्टर में, तो वहाँ पे सॉरी कहीं भी अगर करंट वैरी कर रहा है, फ्लक्स वैरी कर रहा है, तो फ्लक्स अगर कहीं पे वैरी कर रहा है तो वहाँ पे ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, फर्स्ट लॉ में इन्होंने कहा। क्यों? क्योंकि भाई ये फ्लक्स वैरी कर रहा था। क्यों? क्योंकि ये जिसकी वजह से आया था करंट, करंट भी वैरी कर रहा था। और करंट क्यों वैरी कर रहा था? क्योंकि मैंने सोर्स ऑल्टरनेटिंग सोर्स लगाया हुआ था, ऑल्टरनेटिंग करंट सोर्स लगाया हुआ था, यानी कि ये जो हमारा सोर्स है ये बदल रहा है, ये बदल रहा है, इसकी वजह से करंट बदल रहा है, करंट की वजह से जो फ्लक्स आया है वो भी बदल रहा है। और अगर मैं यहाँ पे डीसी सोर्स लगाता तो करंट कांस्टेंट आता और इसकी वजह से जो फ्लक्स आता वो भी कांस्टेंट आता। तो यहाँ पे कांस्टेंट फ्लक्स नहीं आ रहा है, यहाँ पे वैरिंग फ्लक्स आ रहा है। और अगर वैरिंग फ्लक्स कहीं पे है तो फराडे भैया ने कहा कि भाई वहाँ पे ईएमएफ आ जाएगा, तो यहाँ पे इंड्यूस हो गया ईएमएफ E1। अब ये E1 बेसिकली क्या कर रहा है, इसको अपोज कर रहा है। किसको अपोज कर रहा है? इस वोल्टेज V1 को। क्योंकि लेंजेज भी एक इंसान थे जो आए थे और वो ये कह गए कि भाई हम रहें ना रहें, लेकिन एक बात सत्य ये है कि भाई जो हमारा कोई भी प्रोडक्शन का कोई भी कारण होता है, अगर कहीं पे भी कुछ भी प्रोडक्शन हो रहा है तो वो प्रोडक्शन जो है अपने कॉज ऑफ प्रोडक्शन को अपोज करेगा। तो प्रोडक्शन क्या हुआ भाई, इस ईएमएफ का प्रोडक्शन हुआ और इसका कॉज ऑफ प्रोडक्शन क्या था, ये वोल्टेज सोर्स। तो ये क्या करता है, उन्होंने कहा कि हमेशा प्रोडक्शन जो है अपने कॉज ऑफ प्रोडक्शन को अपोज करेगा। तो E1 जो है अपोज करता है V1 को। इस बात को याद रखना, जब हम फिगर डायग्राम पढ़ेंगे तो उसको हम समझेंगे, ठीक है। तो ये हुआ कि भाई ये ईएमएफ इंड्यूस हुआ। अब यहाँ पे भी देखो सिमिलरली यही वाला फ्लक्स यहाँ पे लिंक कर रहा है, तो यहाँ पे भी एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है E2। अब जैसे ही ये E2 आया, ये क्या कर रहा है, ये काम करता है इस लोड के लिए सोर्स की तरह और ये दे देता है करंट। तो म्यूचुअल इंडक्शन बेसिकली ये है कि भाई प्राइमरी में करंट दिया और सेकेंडरी में करंट पहुंच गया, तो म्यूचुअली इंड्यूस हो गया, मतलब सेम फ्लक्स से दोनों का फायदा हो गया। जैसे मेरा दोस्त राम है और आपका दोस्त भी राम है, तो राम क्या हो गया, म्यूचुअल फ्रेंड। और अगर राम काम का आदमी है तो हम दोनों का फायदा हो गया ना। तो भाई साहब म्यूचुअल इंडक्शन यही है। Take care, bye bye.
Subscribe to Success Ease and press the bell icon to get all the latest videos.